तो हेलो दोस्तों, आ गए एक और नए वीडियो के साथ। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है जो पिछले वाले क्वेश्चन से थोड़ा टफ है। मैं आप लोगों को पहले क्वेश्चन समझा देता हूँ। Write a program to input three number positive और नेगेटिव। यहाँ पर दिया हुआ है हम लोग को दो नम, तीन नंबर को इनपुट करना है, वो पॉजिटिव और नेगेटिव कुछ भी हो सकता है। If they are equal then display the greatest number, otherwise display they are equal. अगर वो तीनों अनइक्वल हैं तो उसमें से सबसे बड़ा नंबर जो होगा उसको डिस्प्ले कराना है, नहीं तो हम लोग को प्रिंट करा देना है कि वो इक्वल है। The program also displays whether the number entered by the user are all positive, all negative और द कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ। यहाँ पे हम लोग को ये भी प्रिंट कराना है कि तीनों जो नंबर हम लोग डाले हैं वो सारा पॉजिटिव है, वो सारा नेगेटिव है, या पॉजिटिव भी है नेगेटिव भी है। तो आइए इसके आंसर की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, import java dot util dot star class numbers public static void main string A R G S scanner S C dot new scanner system dot in, ये सबसे पहले लिखा जाता है, वो मैंने लिख दिया है। यहाँ पर सबसे पहले मैंने तीन नंबर इनपुट लिए हैं, ए बी सी डिक्लेयर किया है इंट, इंट में, इंटीजर टाइप में, system dot out dot print L N enter first number. यहाँ पर मैंने एक मैसेज प्रिंट कराया है कि पहला नंबर इंटर करो, तो पहला नंबर इंटर हुआ ए में, system dot out dot print L N enter, enter your second number, second number input करो, B is equals to S C dot next int, system dot out dot print L N enter your third number, C is equals to S C dot next int. ये अगर आप लोग को मालूम नहीं है कि किसी भी नंबर को इनपुट कैसे करते हैं तो आप मेरे प्रीवियस वीडियो देखें जाकर। उसके आगे बढ़ते हैं हम लोग, जो मेन प्रोग्रामिंग का कंडीशन है उसमें आते हैं हम लोग। If A less than zero and and B less than zero and and C less than zero, यानी कि एंड एंड का मतलब है कि तीनों कंडीशन यहाँ पे ट्रू होना चाहिए। ए लेस देन ज़ीरो भी होना चाहिए, बी लेस देन ज़ीरो भी होना चाहिए और सी लेस देन ज़ीरो भी होना चाहिए। तीनों कंडीशन ट्रू होगा तभी इफ़ इस इफ़ कंडीशन के अंदर ये घुसेगा। तो एस ओ पी मैंने यहाँ पर लिखा है। एस ओ पी मतलब system dot out dot print L N मैंने शॉर्टकट के लिए लिखा है, लेकिन आप ऐसा नहीं लिखिएगा। अगर आप लिखेंगे तो आपके एग्ज़ाम में नंबर भी कट जाएंगे और ये कंप्यूटर में रन भी नहीं करेगा। आप system dot out dot print L N जैसा कि मैंने ऊपर लिखा था वैसा लिखिएगा। अगर ऐसा होता है, ज़ीरो से कम होता है तीनों, तो हम लोग ऑल नेगेटिव प्रिंट करा देंगे। अगर if else if A greater than zero and and B greater than zero, C greater than zero, अगर ये तीनों ज़ीरो से बड़ा होता है तो हम लोग प्रिंट करा देंगे ऑल आर पॉजिटिव. ज़ीरो से बड़ा होता है जो नंबर वो तो मालूम है ना आपको, पॉजिटिव होता है।
या एल्स कंडीशन, अगर पॉजिटिव भी नहीं होता नेगेटिव भी नहीं होता तो एल्स कंडीशन में हम लोग प्रिंट करा देंगे द कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ, ये दोनों को कंबाइन, मतलब कि हम लोग कॉम्बिनेशन डालें इसमें, प्लस भी डालें माइनस भी डालें, दोनों डालें। और उसके बाद मैंने लिखा है if A not equals to B, B not equals to C, C not equals to A, ऐसा लिखा है। फिर मैंने एक ब्रैकेट चालू किया है, ये आप थोड़ा समझ लें, मैंने थोड़ा साइड में लिख दिया है, ऐसे भी लिखा जा सकता है। इस इफ़ कंडीशन का जो ब्रैकेट यहाँ पर चालू हो रहा है, राइट साइड में जो मैंने इफ़ लिखा है, इस, उसका ब्रैकेट जो चालू हो रहा है उसके अंदर ये वाला इफ़ है। If A greater than B and and A greater than C, A B से भी बड़ा है और ए सी से भी बड़ा है, तो हम लोग प्रिंट करा देंगे कि ए ग्रेट, ग्रेटेस्ट नंबर है। अगर else if B greater than A and and B greater than C, B A से भी बड़ा है और बी सी से भी बड़ा है, तो हम लोग प्रिंट कराएंगे system dot out dot print and greatest number equals to B, ऐसे प्रिंट करा देंगे। Else if C greater than A and and C greater than B, C A से भी बड़ा है और सी बी से भी बड़ा है, तो हम लोग प्रिंट कराएंगे ग्रेटेस्ट नंबर प्लस सी। यहाँ पे आप समझ पा रहे हैं, ये इफ़ कंडीशन जो लिखा है उसके ऊपर में जो इफ़ लिखा है ए नॉट इक्वल्स टू, ये जो exclamatory sign is equals to दिया हुआ है उसका मतलब होता है not equals to, not equals to बोलते हैं उसको। ए बी के इक्वल नहीं है, बी सी के इक्वल नहीं है और सी ए के भी इक्वल नहीं है। उसके बाद जो ब्रैकेट चालू किया है उसके अंदर है ये if A greater than B. आप समझ लें, मैंने यहाँ पर थोड़ा राइट में लिख दिया है तो माइंड नहीं करिएगा। उसके बाद हम लोग देख सक रहे हैं if A greater than B, मैं आप लोगों को फिर से एक बार समझा देता हूँ। ए अगर बी से बड़ा है, ए अगर सी से बड़ा है तो ग्रेटेस्ट नंबर। वैसे ही अगर बी एल्स if में अगर वो ट्रू नहीं होता तो एल्स if में हम लोग घुस जाएंगे, उसमें हम लोग चेक करेंगे कि बी ए से बड़ा है कि बी सी से बड़ा है, वैसे हम लोग ग्रेटेस्ट प्रिंट करा देंगे। अगर ये तीनों में से कुछ नहीं होता, अगर ये तीनों में से अगर कुछ नहीं होता, यानी कि ए बी से बी के इक्वल नहीं है, बी सी के इक्वल नहीं, नहीं है और सी के सी ए के इक्वल नहीं है, अगर ऐसा नहीं होता है तो हम लोग एल्स कंडीशन में यहाँ पर प्रिंट करा देंगे system dot out dot print L N all are equal, equal print करा देंगे। जैसा कि आप ऊपर कंडीशन देख रहे हैं, इफ़ मैंने लिखा है उसका एल्स मैंने यहाँ पर लिखा है else system dot out dot print L N all are equal, उस ऊपर वाले इफ़ का एल्स ये है, कंफ्यूज मत होइएगा। इस इफ़ के अंदर ये तीनों कंडीशन है, ऊपर वाले इफ़ जिसमें मैंने A not equals to B, B not equals to C, उसके अंदर ये तीन कंडीशन है, A greater than B, A greater than C, वो वाला तीन कंडीशन, आप समझ रहे हैं ना। उसके बाद सिंपली ब्रैकेट बंद कर दिए और ये प्रोग्राम ख़त्म हो गया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। तब तक के लिए बाय।